tiger jagarnath mahto अमर रहे, झारखंड मुक्ति मोर्चा जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद।
नमस्कार, Safar24 से मैं रंजन कुमार। 8 तारीख यानी 8 अप्रैल को मुख्यमंत्री आवास का जो महाघेराव था झारखंड स्टेट स्टूडेंट यूनियन की ओर से, वो स्थगित कर दिया गया है। यही जानकारी आप लोगों को देना चाहता था। चूँकि शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के आकस्मिक निधन हो जाने से झारखंड स्टेट स्टूडेंट यूनियन ने ये निर्णय लिया है। स्टूडेंट यूनियन ने कहा कि जगरनाथ महतो हमारे माननीय शिक्षा मंत्री जो थे वो 1932 खतियान को लेकर और झारखंडी हितों को लेकर काफ़ी लड़ाई लड़े हैं और उनकी लड़ाई को हम लोग को आगे बढ़ाना है, इसलिए अभी पूरा राज्य शोकाकुल है, शोक में है। तो इसी वजह से हम स्टूडेंट यूनियन भी, हम छात्र भी उनके शोक में अभी ये कार्यक्रम स्थगित करते हैं और अगला कार्यक्रम 17 तारीख को रखा गया है, 17 अप्रैल को। जी हाँ, आपको बता दें कि 10 अप्रैल को जो पूरा झारखंड बंदी का ऐलान था इसे भी स्थगित कर दिया गया है, इसे 19 अप्रैल कर दिया गया है। यानी एक बार ध्यान से आप सुन लें, 8 तारीख का मुख्यमंत्री आवास महाघेराव 17 अप्रैल को कर दिया गया है। 17 अप्रैल को मुख्यमंत्री आवास महाघेराव का कार्यक्रम रखा गया है और 18 अप्रैल को हर जिले में मशाल जुलूस निकलेगा और 19 अप्रैल को पूरा झारखंड बंद रहेगा। ये किस लिए? क्योंकि 60-40 की नीति सरकार ने लाई है जो कि यहाँ के झारखंडियों के हित का नहीं है, इसी के विरोध में ये महाधर महाघेराव का कार्यक्रम 8 अप्रैल को था और झारखंड बंदी का कार्यक्रम 10 अप्रैल को था, जो आकस्मिक निधन हो जाने के कारण, शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के निधन हो जाने के कारण इसे पोस्टपोन करके आगे बढ़ा दिया गया है। 17 अप्रैल, 18 अप्रैल और 19 अप्रैल। 17 अप्रैल को महाघेराव, 18 अप्रैल को हर जिले में मशाल जुलूस और 19 अप्रैल को पूरे झारखंड में बंदी। तो ये सूचना आप लोग सभी लोगों तक पहुंचाएं, अधिक से अधिक लोग, लोगों तक पहुंचाएं ताकि लोगों को इसकी जानकारी मिल सके, क्योंकि ये ज़रूरी है। धन्यवाद।